नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे IGNOU DECEMBER परीक्षा एग्जाम फॉर्म को लेकर। बहुत सारे जो है तमाम जो है विद्यार्थी कमेंट करके लगातार पूछे जा रहे थे कि आप हमें बताइए कि IGNOU में जो DECEMBER परीक्षा फॉर्म आने वाली है उसकी फॉर्म फिलअप की डेट कब तक आ जाएंगे, क्या होंगे, कैसे होंगे, पूरी खबर दिखाएंगे, पूरी अपडेट देंगे, वो भी लाइव देंगे। दोस्तों यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को पुश करके जुड़ जाइए ताकि आने वाला हर प्रकार का वीडियो आप आसानी से देख पाए। तो आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन जो कि सभी विद्यार्थी के मन में उठ रहे हैं, IGNOU DECEMBER exam form कब आएगा, IGNOU exam form कब तक भरा जाएगा, क्या जून 2020 परीक्षा के लिए जो विद्यार्थी फॉर्म भरे थे उन्हें भी दोबारा फॉर्म भरना पड़ेगा, DECEMBER exam form कौन-कौन भर सकता है, DECEMBER exam, exam form देने के लिए क्या-क्या ELIGIBILITY होना चाहिए, DECEMBER परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड और DATESHEET कब तक रिलीज किए जाएंगे। इस प्रकार से इन तमाम क्वेश्चन में से कोई भी अगर आपके मन में क्वेश्चन है तो दोस्तों ये वीडियो आप देखते रहिएगा, आपको सारे के सारे मिल जाएंगे। इसके अलावा बहुत सारा क्वेश्चन है जो कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे, इसीलिए वीडियो को कंप्लीट रूप से दोस्तों जरूर से जरूर देखिएगा, आपको इसमें बहुत सारा चीज़ें जो कि सीखने के लिए मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वन बाय वन करके स्टार्ट करते हैं और तमाम क्वेश्चन को आपके सामने प्रदर्शित करने का कोशिश करेंगे। जैसे कि दोस्तों आप सभी को सबसे पहला क्वेश्चन है जो कि आपके मन में उठ रहे थे, उसकी पहले के आंसर आ चुके हैं, IGNOU exam form कब तक भरा जाएगा। सबसे पहले तो बता दें दोस्तों DECEMBER परीक्षा के लिए जो एग्जाम फॉर्म है अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में शुरू हो जाएगा। यानी कि दोस्तों आप सभी को पता है कि अभी अक्टूबर इंटर हो चुका है, यानी कि आज से ठीक 15 से 20 दिन के बाद आपका एग्जाम फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा, ऑफिशियली तौर पर लिंक जारी कर दिया जाएगा। तो जो भी जिसके भी मन में यह क्वेश्चन थे कि एग्जामिनेशन फॉर्म कब तक शुरू होंगे, उनका इस बात का जवाब मिल चुका है। जैसे ही एग्जाम फॉर्म भरना शुरू होता है वैसे आपको इसी वीडियो में इसी चैनल पर ही सबसे पहले देखने के लिए अपडेट मिलेगा। उसके बाद दोस्तों दूसरी क्वेश्चन है कि DECEMBER का परीक्षा, IGNOU DECEMBER का परीक्षा कब से शुरू होगा। तो दोस्तों हर एक साल प्रत्येक साल यह देखा गया है कि IGNOU में जो DECEMBER परीक्षा का जो शेड्यूल है वो 1 DECEMBER से लेकर 31 DECEMBER तक लेता है और इस साल भी आशा करते हैं कि इस साल भी सेम डेट पर 1 DECEMBER से 31 DECEMBER तक आपका परीक्षा लिया जाएगा। दोस्तों आपको बता दें कि जो अंतिम सप्ताह में जो शुरू होगा एग्जामिनेशन फॉर्म, वो पूरा का पूरा 30 नवंबर तक पूरा एक महीना का समय आपको दिया जाएगा। एक महीने के भीतर भीतर आपको फॉर्म भर लेने। यह भी मन में बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन उठ रहा होगा कि कितने तिथि तक, कितने तारीख तक, तो आपको 30 दिन का मौका मिलेगा और कोई डेट एक्सटेंड इसमें नहीं होगा, क्योंकि उसके बाद अक्टूबर के बाद नवंबर आ जाता है, नवंबर के बाद दोस्तों DECEMBER आ जाता है, DECEMBER में 1 DECEMBER से परीक्षा स्टार्ट होगा, इसलिए बार बार यहाँ डेट है एक्सटेंड नहीं होगा। इसलिए जिन विद्यार्थियों को DECEMBER में परीक्षा देना है उन्हें फटाफट जैसे आए वैसे आप भर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों अगली जो क्वेश्चन है, DECEMBER परीक्षा कौन-कौन विद्यार्थी दे सकते हैं? तो बता दें DECEMBER परीक्षा, परीक्षा दोस्तों जो भी जनवरी सेक्शन के, जनवरी 2020 के सेक्शन के विद्यार्थी होंगे वे विद्यार्थी इस परीक्षा को दे सकते हैं। इसके अलावा जो भी विद्यार्थी जुलाई सेक्शन के फर्स्ट एंड सेकेंड ईयर या फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर फिफ्थ सेमेस्टर होंगे वो भी परीक्षा दे सकते हैं। जुलाई कहने का मतलब है दोस्तों 2019 में जो विद्यार्थी लिए थे वे भी यहाँ पर परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जिन कैंडिडेटों का परीक्षा जून 2020 में परीक्षा था उन वो भी परीक्षा दे सकते हैं, क्योंकि इग्नू ने जो जून 2020 में जो परीक्षा होने वाली थी उसको एक्सटेंड करके DECEMBER 2020 में परीक्षा देने के लिए ऐलान कर दिया गया। इसके अलावा दोस्तों जो भी कैंडिडेट जुलाई 2020 का सर्टिफिकेशन कोर्स कर रहे होंगे वे भी स्टूडेंट they सकते हैं। सर्टिफिकेशन कोर्स कहने का मतलब होता है दोस्तों 6 महीना वाला कोर्स। जिन कैंडिडेटों का 6 महीना वाला कोर्स होगा वे भी विद्यार्थी इस परीक्षा को देने के लिए ELIGIBILITY होंगे। तो I hope दोस्तों आप सभी यहाँ पर समझ चुके होंगे कि कौन-कौन विद्यार्थी दे सकते हैं, कौन-कौन विद्यार्थी परीक्षा फॉर्म नहीं भर सकते। इसके अलावा दोस्तों और भी क्वेश्चन है कि जैसे कि किस विद्यार्थियों को परीक्षा फॉर्म भरना जरूरी नहीं है। तो बता दें वैसे विद्यार्थी जो जून 2020 परीक्षा के लिए फॉर्म भरे थे उन्हें दोबारा से यानी फिर से परीक्षा फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, वे परीक्षा देंगे और दे सकते हैं। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। जून 2020 के अगर आप फॉर्म भरे होंगे तो उन्हें कैंडिडेटों को दोबारा फॉर्म भरने जरूरी नहीं है। अगली जो क्वेश्चन है, क्या फाइनल, क्या फाइनल ईयर के विद्यार्थी भी DECEMBER में परीक्षा देंगे या नहीं देंगे? तो इसकी भी बात में यहाँ पर टॉपिक्स में कवर करते हैं दोस्तों। यहाँ पर जी हाँ, वे भी परीक्षा दे सकते हैं, बशर्ते वे सितंबर में परीक्षा दिए होंगे और किसी कारणवश फेल होगी तो वो भी विद्यार्थी DECEMBER में परीक्षा दे सकते हैं। उसके लिए दोस्तों फॉर्म भरना आपको जरूरी है।
यानी कि दोस्तों आपका अगर परीक्षा दिए होंगे सितंबर महीना में और किसी कारणवश अगर आप फेल हो जाते हैं तो यहाँ पर आप परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन उठ सकता है कि जो विद्यार्थी सितंबर में जो परीक्षा दे रहे हैं उनका result कब तक आ जाएंगे। तो उनका result दोस्तों इस महीना के अंतिम सप्ताह में यानी कि 31 अक्टूबर से पहले पहले उन सारे विद्यार्थियों का result जो है घोषित कर दिया जाएगा। अगली जो क्वेश्चन है, मैं फाइनल ईयर के विद्यार्थी हूँ और मैं सितंबर में परीक्षा नहीं दे पाया है किसी कारणवश, कोई भी कारणवश, चाहे कोरोना के कारणवश हो या कोई तबीयत खराब हो जाने के कारण या जानबूझकर भी अगर आप परीक्षा छोड़ दिए होंगे, तो क्या मुझे एग्जाम फॉर्म भरना जरूरी है DECEMBER परीक्षा के लिए? DECEMBER परीक्षा देने के लिए जी नहीं। याद रखिए, अगर आप DECEMBER का परीक्षा देने जा रहे हैं तो नहीं। यदि आप सितंबर में परीक्षा नहीं दे पाए हैं तो आपके लिए कोई भी एग्जाम फॉर्म फॉर्म फिर से भरना जरूरी नहीं है। यहाँ पर जोड़ी नहीं होगा, जरूरी नहीं है। आप DECEMBER में परीक्षा दे सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर खास पॉइंट है, याद रखिए, अगर आप परीक्षा छोड़ दिए सितंबर में तो आपके लिए एग्जामिनेशन फॉर्म भरना जरूरी नहीं है। लेकिन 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 अगर आप सितंबर में परीक्षा दिए हैं और अगर आपका result खराब हो चुका, आप फेल हो चुके हैं, तो आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरना जरूरी है। तो यहाँ पर दो प्रकार के कैंडिडेट यहाँ पर मिलेंगे, जो दोनों हम लगते हैं कि दोनों कैंडिडेटों को यहाँ पर हमने क्लियर कर दिया अच्छी तरह से। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगली अगली क्वेश्चन, IGNOU DECEMBER परीक्षा की DATESHEET कब तक जारी कर दिया जाएगा? तो बता दें दोस्तों, नवंबर के जो थर्ड वीक होंगे उस वक्त आपका जो DATESHEET है IGNOU के द्वारा जो ऑफिशियली तौर पर रिलीज कर दिया जाएगा। DATESHEET कहने का मतलब होता है दोस्तों किस तारीख को आपका परीक्षा होगा, कौन सा सब्जेक्ट आएगा, वे सारे के सारे उसको हम लोग कहते हैं DATESHEET। अब यहाँ पर दोस्तों सबसे लास्ट क्वेश्चन कि DECEMBER परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जो है कब तक रिलीज कर दिया जाएगा। तो दोस्तों बता दें, आपका पता है कि 1 DECEMBER से आपका परीक्षा स्टार्ट होगा, लेकिन समय काफ़ी ज़्यादा इधर उधर हो चुके हैं, इसीलिए आपका एडमिट कार्ड जो है लास्ट वीक ऑफ नवंबर 2020, यानी कि नवंबर महीना में जो लास्ट वीक होंगे उस तिथि को आपका एडमिट कार्ड को IGNOU के द्वारा जो ऑफिशियली तौर पर रिलीज कर दिया जाएगा। तो आशा करते हैं दोस्तों कि यहाँ पर हमने इस वीडियो में तमाम आपके जो दिल में मन में क्वेश्चन थे वे सारे के सारे क्वेश्चन को हम कवर करने का कोशिश किए। यदि दोस्तों फिर भी अगर आपके मन में और भी कोई क्वेश्चन रहा, कोई क्यूरी रहा, तो आप हमें नीचे कमेंट करके आप हमें ज़रूर से ज़रूर बता सकते हैं। आप नीचे कमेंट लिखिए दोस्तों, आप किस सेक्शन के स्टूडेंट हैं, DECEMBER के किस सेक्शन के, DECEMBER के हैं, जनवरी के हैं, जनवरी 2019 के हैं, जनवरी 2018 के हैं, किस कैंडिडेट के स्टूडेंट हैं, आप नीचे हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं कोई नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक हुआ होगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.